हेलो दोस्तों, तमिल सुपरस्टार थालापति विजय सर की फिल्म लियो ने 13 दिनों में बॉक्स ऑफिस पर रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर ली है। तो वहीं सलमान खान की फिल्म टाइगर 3 ने भी ओवरसीज में काफी धमाकेदार एडवांस बुकिंग कर ली है। तो आज की इस वीडियो में हम टाइगर 3 के ओवरसीज एडवांस बुकिंग कलेक्शन के बारे में बात करेंगे और साथ ही में थालापति विजय की फिल्म लियो के अभी तक के टोटल 13 दिनों के world wide box office collection के बारे में बात करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करें टाइगर 3 के बारे में, तो दोस्तों टाइगर 3 फिल्म की एडवांस बुकिंग ओवरसीज मार्केट में कुछ दिन पहले स्टार्ट कर दी गई थी, लेकिन अभी भी इस फिल्म की जो एडवांस बुकिंग है वो ओवरसीज मार्केट में पूरी तरह से स्टार्ट नहीं हुई है। फिल्म की वर्ल्ड वाइड मार्केट में एडवांस बुकिंग पूरी तरह से 5 नवंबर यानी कि आज से ठीक 5 दिन बाद स्टार्ट होने वाली है। तो दोस्तों इतनी कम एडवांस बुकिंग स्टार्ट होने के बावजूद भी यहां पर सलमान खान की फिल्म टाइगर 3 ने एडवांस बुकिंग में रिकॉर्ड तोड़ कमाई कर ली है, क्योंकि इस फिल्म की कमाई दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। और जब ये फिल्म 12 नवंबर को दुनिया भर में रिलीज होगी तो फिल्म अपने पहले दिन किस तरह का रिकॉर्ड बनाने वाली है इसके बारे में तो कोई भी अंदाजा नहीं लगा सकता, क्योंकि दोस्तों सलमान खान के करियर की ये film one of the best film होने वाली है, जहां पर इस फिल्म का बजट ही अराउंड 300 करोड़ रुपए से भी ज्यादा यहां पर बताया जा रहा है, जो YRF की पिछली सभी फिल्मों के कलेक्शन को यहां पर पूरी तरह से पीछे छोड़ देगी। और ये YRF spy universe की अब तक की सबसे बड़ी और महंगी फिल्म होने वाली है। सल्लू भाई जबरदस्त कमबैक करने वाले हैं, क्योंकि उनकी पिछली फिल्में चाहे वो राधे हो, अंतिम हो या फिर किसी का भाई किसी की जान, जो कि बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह फ्लॉप रही थी, लेकिन यहां पर टाइगर 3 सलमान खान के करियर को एक बार फिर से यहां पर रिवाइव करने वाली है। फिल्म में सलमान खान के साथ SRK का केमियो भी दिखाई देने वाला है और जब सलमान और शाहरुख बड़े पर्दे पर होंगे तो उनको देखने के लिए पब्लिक काफी ज्यादा पागल हो जाएगी, जहां पर पब्लिक अपनी तालियों और सीटियों की गूंज से पूरा थिएटर जगमगा उठेगा। दोस्तों टाइगर 3 फिल्म तो बॉक्स ऑफिस पर एक नया इतिहास रचने वाली है, लेकिन इस फिल्म के अभी तक के टोटल एडवांस बुकिंग कलेक्शन के बारे में यहां पर बात करें तो फिल्म की USA से अभी तक एडवांस बुकिंग $55,000 की हो चुकी है और फिल्म ने यूके आयरलैंड से $40,000 की एडवांस बुकिंग कर ली है और फिल्म की UAE से एडवांस बुकिंग $33,000 की हो चुकी है और फिल्म की सऊदी अरेबिया से $8,000 की अभी तक एडवांस बुकिंग हुई है और फिल्म ने ओमान से लगभग $4,000 की एडवांस बुकिंग कर ली है और फिल्म की ओसेनियन से लगभग $23,000 की एडवांस बुकिंग हो चुकी है और फिल्म ने बाकी अदर कंट्री से अभी तक $7,000 की एडवांस बुकिंग की है। तो इसी के साथ सलमान खान की फिल्म टाइगर 3 की अभी तक की टोटल एडवांस बुकिंग $1,70,000 की हो चुकी है, जिसे इंडियन करेंसी में कन्वर्ट करें तो लगभग इस फिल्म की एडवांस बुकिंग 1 करोड़ 41 लाख यानी कि लगभग 1 करोड़ 41 लाख रुपए के आसपास की इस फिल्म ने अभी तक एडवांस बुकिंग कर ली है। फिल्म को रिलीज होने में अब सिर्फ और सिर्फ 11 दिन का टाइम बचा हुआ है। 11 दिन के बाद ही ये फिल्म हमें सिनेमाघरों में देखने को मिल जाएगी। वैसे आपको क्या लगता है ये फिल्म अपने पहले दिन कितने करोड़ की ओपनिंग लेगी और फिल्म का life time box office collection कहां तक जाने वाला है? लेकिन अगर बात करें थालापति विजय सर की फिल्म लियो के अभी तक के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों थालापति विजय सर ने इस फिल्म के साथ साबित कर दिया है कि उनका स्टारडम किसी भी बड़े सुपरस्टार से कम नहीं है, क्योंकि वो तमिल सिनेमा के नंबर 1 सुपरस्टार है, जहां पर उनकी फिल्म लियो ने साउथ में तो तबाही मचाई सही, साथ ही ये फिल्म हिंदी बॉक्स ऑफिस पर भी काफी अच्छा कलेक्शन कर रही है। यानी कि Vijay sir pan India superstar बन चुके हैं, जहां पर उनकी फिल्मों को साउथ ही नहीं बल्कि हिंदी में भी काफी ज्यादा पसंद किया जाता है। जहां पर यह फिल्म विजय के करियर की पैन इंडिया मूवी थी, जिसे हिंदी मार्केट में प्रॉपर तरीके से रिलीज नहीं किया गया, लेकिन इस फिल्म को अगर पीवीआर, आइनॉक्स और सिनेपोलिस यानी कि 3 मल्टीप्लेक्स चेन में एक अच्छी खासी स्क्रीन के साथ रिलीज कर दिया जाता तो फिल्म हिंदी से नेट कलेक्शन ही लाइफ टाइम में 100 करोड़ रुपए से ज्यादा का करने वाली है। जिस तरह अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा ने 100 करोड़ रुपए का हिंदी से नेट कलेक्शन किया था, ये फिल्म भी उसी तरह 100 करोड़ रुपए से ज्यादा का नेट कलेक्शन यहां पर कर सकती थी। लेकिन फिल्म को हिंदी में इतनी अच्छी खासी स्क्रीन नहीं मिली, लेकिन उसके बावजूद भी इतनी कम स्क्रीन पर भी इस फिल्म ने 20 करोड़ रुपए से ज्यादा का अभी तक हिंदी नेट कलेक्शन कर लिया है, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। वैसे भी दोस्तों अभी बॉलीवुड की फिल्मों का काफी बुरा हाल यहां पर चल रहा है, जिनको देखने के लिए पब्लिक उतनी ज्यादा एक्साइटेड नहीं है, लेकिन यहां पर लियो फिल्म को देखने के लिए पब्लिक तब से एक्साइटेड है जब इस फिल्म का अनाउंसमेंट हुआ था, और थालापति विजय सर के फैन तो इस फिल्म को देखने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड थे। लियो को वैसे तो 300 करोड़ रुपए के एक बड़े बजट के साथ बनाया गया था, लेकिन इस फिल्म ने अपने बजट से भी ज्यादा कमाई यहां पर कर ली है। तो फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक हिट फिल्म साबित होने का टेक तो ले ही चुकी है और आने वाले कुछ ही टाइम में यह फिल्म तमिल सिनेमा की नंबर 1 फिल्म बन जाएगी, जो रजनीकांत की जेलर और रजनीकांत और अक्षय कुमार की फिल्म 2.0 के रिकॉर्ड को पीछे करके यह फिल्म तमिल सिनेमा की हाईएस्ट ग्रोसर फिल्म भी बनने वाली है। फिल्म के अभी तक के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में बात करें, फिल्म ने अपने पहले दिन पर जहां पर ऑल इंडिया नेट कलेक्शन 148 करोड़ 50 लाख रुपए से भी ज्यादा किया था, वहीं फिल्म का टोटल 8 दिनों यानी कि पहले हफ्ते का नेट बॉक्स ऑफिस कलेक्शन 264 करोड़ 25 लाख रुपए रहा और फिल्म ने अपने 90वें दिन पर नेट बॉक्स ऑफिस कलेक्शन 7 करोड़ 65 लाख रुपए से भी ज्यादा किया और 10वें दिन पर फिल्म का कलेक्शन अराउंड 15 करोड़ रुपए के आसपास रहा और 11वें दिन पर इस फिल्म ने संडे होने की वजह से 16 करोड़ 55 लाख रुपए का नेट कलेक्शन किया था। लेकिन दोस्तों 12वें दिन से फिल्म के कलेक्शन ड्रॉप हो चुके थे, क्योंकि यहां पर 12वें दिन से मंडे यानी कि वर्किंग डे स्टार्ट हो चुका था, जिसकी वजह से फिल्म का 12वें दिन का कलेक्शन 4 करोड़ 45 लाख रुपए रहा। और ये फिल्म आज अपने 13वें दिन पर all India net collection around 4 crore रुपए का ही कर रही है। इसी के साथ विजय की फिल्म लियो का अब तक का टोटल 13 दिनों का all India net collection 311 crore 90 lakh रुपए हो चुका है। वहीं फिल्म का इंडिया ग्रॉस कलेक्शन 370 करोड़ रुपए। ओवरसीज मार्केट में इस फिल्म ने 183 करोड़ यानी कि 183 करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। तो इसी के साथ विजय की फिल्म लियो का अब तक का total world wide box office collection 553 crore रुपए हो चुका है। तो दोस्तों ये फिल्म फाइनली 553 करोड़ रुपए का world wide box office collection कर चुकी है और आने वाले कुछ ही टाइम में यह फिल्म 600 करोड़ रुपए के क्लब में भी एंट्री ले लेगी। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है लियो का life time box office collection कहां तक जाने वाला है? और आपने थालापति विजय की फिल्म लियो देखी तो ये फिल्म आपको कैसी लगी? और सलमान खान की टाइगर 3 और लियो में से आपकी फेवरेट फिल्म कौन सी है? आप किस सुपरस्टार के सबसे बड़े फैन हो?